नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच के पाँचवें दिन की। अभी आज पाँचवें दिन बांग्लादेश की टीम 324 रन पर ऑल आउट हो चुकी है और भारत यह मैच एक सौ अट्ठासी रन, एक सौ अट्ठासी रन से जीत चुका है। और भारत इस टेस्ट सीरीज, दो टेस्ट मैचों की सीरीज में एक जीरो से अभी आगे हो चुका है और इसी टेस्ट मैच के जीतने के साथ ही भारत डब्ल्यूटीसी की पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर पहुँच गया है। इस पहले टेस्ट मैच में भारत ने पहली पारी में 404 रन बनाए और दूसरी पारी में दो सौ अट्ठावन रन पर दो विकेट के नुकसान पर पारी को डिक्लेयर घोषित कर दिया। इसके बाद बांग्लादेश पहली पारी में डेढ़ सौ रन बना पाया और दूसरी पारी में तीन सौ चौबीस रन बनाए। और बांग्लादेश ने दूसरी पारी में चौथे दिन का खेल समाप्त होने तक छः विकेट गंवा दिए थे और आज साकिब अल हसन भी चौरासी रन बनाकर आउट हो गए और इसके साथ साथ बांग्लादेश की पूरी टीम तीन सौ चौबीस रन पर अपने दस विकेट गंवा चुकी और भारत ने यह टेस्ट मैच एक सौ अट्ठासी रन से जीत लिया। भारत की ओर से बात करें तो दूसरी पारी में मोहम्मद सिराज को एक विकेट मिला, उमेश यादव को भी एक विकेट, रविचंद्रन अश्विन को भी एक विकेट, अक्षर पटेल को इस दूसरी पारी में चार विकेट मिले, कुलदीप यादव को तीन विकेट मिले और कुलदीप यादव को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया क्योंकि पहली पारी में पाँच विकेट मिले थे और दूसरी पारी में तीन विकेट। और भारत की ओर से इस टेस्ट मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाए चेतेश्वर पुजारा ने। चेतेश्वर पुजारा ने पहली पारी में नब्बे रन बनाए थे और दूसरी पारी में 102 रन। अब दूसरा टेस्ट मैच बांग्लादेश और इंडिया के बीच ढाका में खेला जाएगा और यह 22 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर के बीच खेला जाएगा। तो अभी के वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी के लिए प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ में ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें।